हाय दोस्तों, वो अगर आपने आर्टिकल बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा होगा तो मैं आपको ये बता दूँ कि हालाँकि सुबह मैंने वो जिक्र जानबूझ के नहीं किया था क्योंकि उसका नाम देख के यार दिमाग आउट हो गया मेरा। आ, वो जो AJAY DEVGN की जो Film बनने वाली है ऋतिक के साथ, अभी वो कंफर्मेशन आया नहीं है लेकिन ऑलमोस्ट अनसंग वॉरियर बन रही है। मैं उसके जो DIRECTOR है वो दूसरा तीसरा कोई नहीं है, वो है OM RAUT। जी हाँ, जिन्होंने तानाजी बनाई थी, वो बहुत अच्छी बनाई थी। आदि पुरुष क्या बनाई थी सबको पता है। अब क्योंकि मैं पर्सनली मानता ही नहीं हूँ कि OM RAUT ने तानाजी बनाई थी, मैं मान ही नहीं सकता। शरद केलकर थे वहाँ पे उस Film में और AJAY DEVGN थे, उन दोनों ने मिलके बनाई है। ये एक मिनट के लिए भी मैं मान लूँगा भाई, लेकिन आदि पुरुष बनाने वाला कभी तानाजी जैसी Film बना सकता है, मैं बिलीव नहीं करूँगा। लेकिन यहाँ पे एक बात आपको पता नहीं है, बात ये है कि ये जो Film बन रही है यह AJAY DEVGN ऋतिक इनकी बात से बातचीत नहीं हुई है आपस में, यह आइडिया लाया ही OM RAUT ने, तो पूरा क्रेडिट उनको मिलने वाला है। सबसे पहली बात, OM RAUT का जो अभी सब कुछ ख़त्म ऑलमोस्ट हुआ है आदि पुरुष के बाद, वो अपने जो नाम ख़राब हुआ है वो ठीक करना चाहते हैं। तो भाई वो ठीक करने का एक ही आइडिया है, अनसंग वॉरियर लाओ। AJAY DEVGN की फ़ैन फॉलोइंग पता है, उन्हों-, उन्होंने देख ली सिंघम की वजह से भी और इवन तानाजी की वजह से भी कि महाराष्ट्र में कितनी तगड़ी है। और सबसे बेस्ट क्या रहता है महाराष्ट्र मुंबई, जब आपको सेटल होना है, बड़ा बनना है, तो ये जो आइडिया लाया है भाई वो OM RAUT ने लाया है। तो ये OM RAUT की Film होने वाली है ऐसा बोला जा रहा है। AJAY DEVGN होंगे, ऋतिक होंगे। अभी एट प्रेजेंट तो न्यूज़ यही है कि AJAY DEVGN में भी, हाँ, बाजी प्रभु देशपांडे जी का रोल कर सकते हैं और, आ, ऋतिक का विलन का रोल है। अभी शुरुआत में तो यही अपडेट्स है, अभी इस Film को लेके चर्चा होती रहेगी वो बात है। बट ये फैक्ट ये है भाई कि किसी को नहीं पता होगा तो मैं बता दूँ, जो लोग बोल रहे थे भाई DIRECTOR, भाई आइडिया ही OM RAUT ने लाया है तो उसको कैसे निकालोगे आप। तो ये जो फिल्में बन ही नहीं रही थी अनसंग वॉरियर की, अब बन रही है, तो भाई जो आइडिया जिस आदमी ने लाया उसको थोड़ी आप निकालोगे। DIRECTOR वही है, मोस्ट चांसेस वही है, बाकी कोई दूसरा। अभी मैंने सुबह बोला था कि DIRECTOR का कंफर्मेशन नहीं है, मुझे मन नहीं किया था यार इस OM RAUT के बारे में डिक्लेयर करने का, बट फिर भी अब बहुत से लोग पूछ रहे तो भाई सुना तो है कि OM RAUT, क्योंकि भाई उन्होंने ही लाया है ये प्रपोजल और वो बात करने वाले हैं जल्दी। आई इनफैक्ट उन्होंने शायद AJAY DEVGN से बात की है या करना बाकी है। आज डेवलपमेंट अभी हमें एक दो दिन में ज़्यादा चीज़ें पता चल जाएगी। मान लो भाई DIRECTOR वही होने वाले हैं।